इंसान के दिमाग में जब गलत विचार आना शुरू हो जाता है तो फिर वो अपने काम को अंजाम देने से पहले एक षड्यंत्र जरूर बनाता है और अपने षड्यंत्र के तहत ये भरपूर कोशिश करता है कि अपने काम को अंजाम भी दे दे और कभी पकड़ा भी ना जाए। पर शायद वो भूल जाता है कि इंसान जैसा कर्म करता है, एक न एक दिन उसे अपने कर्मों का फल जरूर मिलता है। आज की कहानी में भी सेम कुछ ऐसी होता है, जब पुलिस एक महीने बाद इस केस का खुलासा करती है। असलियत जब लोगों को मालूम चलता है तो वाकई में हर कोई चौंक सा जाता है। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, दरअसल ये घटना है भारत की राजधानी दिल्ली शहर की। पश्चिमी दिल्ली का एक इलाका पड़ता है punjabi bagh, और इसी punjabi bagh का एक गांव आता है मादीपुर, और इसी मादीपुर गांव का रहने वाला महताब खान। महताब जिसकी उम्र है लगभग 28 साल, जो प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करता है। बात कर रहा हूँ मैं 3 अगस्त की रात्रि के करीब 9 बजे के आसपास। दरअसल हर रोज़ रात्रि के करीब 9 से 10 बजे के आसपास महताब वापस अपने घर चला जाता था, लेकिन 3 अगस्त को महताब जब अपने घर पे नहीं पहुंचता है तो उसका बड़ा भाई हेमराज उसके नंबर पे फ़ोन करता है, पर अब महताब का नंबर स्विच ऑफ बताने लगता है। उसके बाद से हेमराज पूरी रात अपने भाई के नंबर पे फ़ोन करता है, ना तो मोबाइल ऑन होता है और ना ही सुबह तक महताब घर पे आता है। इसीलिए हेमराज अगली सुबह ही मादीपुर थाने में जाता है और अपने भाई का गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करा देता है। पुलिस जब गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करती है उसके बाद से महताब की हर जगहों पर तलाश करना शुरू करती है, पर पुलिस भी अपनी तमाम कोशिश कर लेती है। लगभग एक महीने का समय गुजर जाता है, पर बावजूद इसके महताब का कहीं कुछ पता नहीं चलता है। उसके बाद से पुलिस महताब को ढूंढना भी बंद कर देती है। लेकिन पुलिस जब महताब को ढूंढना बंद कर देती है, करीब एक महीने के बाद 13 सितंबर को हेमराज punjabi bagh के एसीपी हरचरण वर्मा से जाकर मुलाकात करता है और फिर एसीपी हरचरण से अपनी भाई की पूरी कहानी बताता है, साथ ही साथ मादीपुर थाने की भी शिकायत करता है। इधर एसीपी जब महताब की पूरी कहानी सुनते हैं, punjabi bagh को ऑर्डर देते हुए कहते हैं कि अब महताब के अपहरण का मुकदमा दर्ज किया जाए और इस केस को भी सीरियस तरीके से लिया जाए। punjabi bagh थाने की पुलिस जब महताब के अपहरण का मुकदमा दर्ज कर लेती है, उसके बाद से महताब के बारे में पता लगाने के लिए सबसे पहले उसके मोबाइल नंबर का कॉल डिटेल्स निकालती है। डिटेल्स को जब चेक करती है तो मालूम चलता है कि महताब जिस दिन गायब हुआ था उस दिन एक ही नंबर पर कई बार बातचीत किया था। पुलिस जब उस नंबर का डिटेल्स निकालती है तो मालूम चलता है कि वो नंबर किसी तौहीर खान के नाम पर रजिस्टर्ड है, जो बिहार प्रदेश का रहने वाला है।
पुलिस जब तौहीर खान के बारे में पता लगाने की कोशिश करती है तो मालूम चलता है कि जो नंबर तौहीर खान के नाम पे लिया गया था, दरअसल वो डॉक्यूमेंट फर्जी था। पुलिस जब तौहीर खान के बारे में महताब के भाई हेमराज से पूछताछ करती है तो हेमराज कहता है कि साहब मैं किसी तौहीर खान को नहीं जानता हूँ। लेकिन पुलिस भी अपने जिद से पीछे नहीं हटती है, क्योंकि जो वो नंबर तौहीर खान के नाम पर लिया गया था वो नंबर तीन महीने पहले ही एक्टिवेट हुआ था। पुलिस अब ये पता लगाने की कोशिश करती है कि जिस मोबाइल में वो नंबर यूज हो रहा था, दरअसल तीन महीने पहले उस मोबाइल में कौन सा नंबर चल रहा था। पुलिस जब इस तरीके से कोशिश करना शुरू करती है, आखिरकार पुलिस को वो नंबर मिल जाता है। पुलिस जब उस नंबर का डिटेल्स निकालती है तो मालूम चलता है कि वो नंबर किसी आसिफ खान के नाम पर रजिस्टर्ड है, जो वजीराबाद गांव का रहने वाला है। पुलिस आसिफ खान के पास जाने से पहले हेमराज को थाने में बुलाती है और उससे आसिफ खान के बारे में पूछताछ करती है कि क्या तुम किसी आसिफ खान को जानते हो जो वजीराबाद गांव का रहने वाला है। पुलिस जैसे ही आसिफ का नाम हेमराज के सामने रखती है, हेमराज वो नाम सुन करके एकदम से चौंक जाता है और पुलिस वालों से कहता है कि साहब आसिफ मेरा चचेरा भाई है। लेकिन हेमराज पुलिस को आसिफ के बारे में कुछ ऐसी बातें बताता है जिसे सुनने के बाद पुलिस को भी पूरा यकीन हो जाता है कि शायद आसिफ महताब के बारे में जरूर कुछ ना कुछ जानता होगा। इसीलिए तेरह सितंबर को ही पुलिस अपनी टीम के साथ आसिफ के घर वजीराबाद गांव में पहुंच जाती है और वहां से आसिफ को अपने कस्टडी में लेकर थाने में पहुंच जाती है और फिर आसिफ से महताब के बारे में पूछताछ करती है। पहले तो आसिफ इधर उधर की बात करता है, लेकिन पुलिस जैसे ही अपना शक्ति दिखाना शुरू करती है, आखिरकार आसिफ अपनी सच्चाई कबूल कर लेता है। आसिफ पुलिस वालों से कहता है कि साहब एक महीने पहले ही महताब की हत्या कर दी गई है। लेकिन आसिफ जब इस हत्या की पूरी कहानी बताता है तो वाकई में इसे सुनने के बाद खुद पुलिस भी चौंक जाती है कि कोई इंसान अपने काम को अंजाम देने के लिए इस हद तक षड्यंत्र बना सकता है। दरअसल इस कहानी की शुरुआत होती है घटना से ठीक लगभग तीन साल पहले, जब आसिफ भी अपने परिवार के साथ मादीपुर गांव में रहता है। इधर महताब की एक चचेरी बहन है जिसका नाम है मुमताज। मुमताज का रईस खान के साथ में प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है और ये रईस खान कोई और नहीं बल्कि आसिफ का ही भतीजा है। रईस और मुमताज के बीच में जब प्रेम प्रसंग शुरू होता है, एक दिन दोनों ही अपने घर परिवार वालों को बिना कुछ बताए घर छोड़ करके फरार हो जाते हैं। उसके बाद से दोनों निकाह कर लेते हैं। इधर इस बात की जानकारी जब महताब को मालूम चलता है, महताब सीधे आसिफ के घर पे पहुंच जाता है और जा कर के रईस के बारे में पूछताछ करता है। महताब और आसिफ के बीच में जब बातचीत शुरू होती है, गहमा गहमी इस प्रकार से आगे बढ़ जाती है कि महताब आसिफ को गली में घिसेट घिसेट करके पीटना शुरू कर देता है, जिस वजह से आसिफ की अपनी गली में काफ़ी बेइज्जती हो जाती है। उसके बाद से आसिफ जब अपनी बेइज्जती को नहीं भूल पाता है, करीब पंद्रह बीस दिनों के बाद मादीपुर गांव से अपना घर बेच देता है और फिर वजीराबाद गांव में एक घर खरीद लेता है और अपने परिवार के साथ यहीं पे रहने लगता है। और यहीं पे रह करके जब प्रॉपर्टी डीलिंग का काम शुरू करता है, इसी दौरान आसिफ की मुलाकात उसी के पड़ोस के रहने वाला जाहिद से होती है और फिर आसिफ और जाहिद के बीच में गहरी दोस्ती हो जाती है। जाहिद का ही एक दोस्त है जिसका नाम है शाहरुख, जो शास्त्री पार्क का रहने वाला है। दरअसल जाहिद के ही माध्यम से आसिफ की शाहरुख से भी दोस्ती हो जाती है। तीनों को जब एक दूसरे से दोस्ती हो जाती है, तीनों ही एक साथ उठना बैठना शुरू कर देते हैं। जब तीनों में गहरी दोस्ती हो जाती है, आसिफ अपनी बेइज्जती को जब भुला नहीं पाता है, अब वो महताब से बदला लेने की सोच लेता है और फिर एक दिन अपने दोनों दोस्तों से कहता है कि एक मेरा रिश्तेदार है जिसका नाम है महताब खान, जो मादीपुर गांव का रहने वाला है। दरअसल उसी की वजह से मैं वहां से अपना घर छोड़ने के लिए मजबूर हो गया। मैं उसे बदला लेना चाहता हूं। दरअसल मैं महताब को हमेशा के लिए इस दुनिया से हटाना चाहता हूं। आसिफ जैसे ही इस तरह की बातें अपने दोनों दोस्तों से कहता है, आसिफ के दोनों दोस्त भी उसका साथ देने के लिए तैयार हो जाते हैं। उसके बाद से आसिफ अपने दोनों दोस्तों के साथ मिल करके एक सही मौके का इंतज़ार करने लगता है, लेकिन आसिफ को ये मौका कभी मिलता ही नहीं है, क्योंकि आसिफ को समझ में नहीं आता है कि वो महताब से कांटेक्ट कैसे करे। धीरे धीरे जब समय गुजरना शुरू होता है, एक दिन आसिफ जब रात्रि के वक्त अपने कार से काम करके घर वापस आ रहा था, तभी वजीराबाद पुलिया के पास उसे एक महिला दिखाई देती है जो देखने में बेहद ही खूबसूरत। रात्रि के करीब बारह बजे के आसपास वहाँ पे कोई मौजूद भी नहीं था। आसिफ अपनी गाड़ी रोक देता है और फिर उस महिला के पास पहुंच जाता है और काफ़ी हिम्मत जुटा करके उससे पूछता है कि तुम कौन हो और इतनी रात को यहाँ पे क्या कर रही हो। आसिफ जैसी इस तरह की सवाल करता है, वो महिला रोने लगती है और रोते हुए आसिफ से कहती है कि मेरा नाम परवीन जहाँ है और मैं भजनपुरा की रहने वाली हूँ। दरअसल मैं यहाँ पे अपने आप को ख़त्म करने के लिए आई हूँ, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी से परेशान हो चुकी हूँ। परवीन जैसी इस तरह की बातें आसिफ से कहती है, आसिफ उसे समझाते हुए कहता है कि तुम्हारा जो भी मसला है साफ साफ बताओ, ज़िंदगी ख़त्म कर लेने से मसले ख़त्म नहीं होते हैं। परवीन आसिफ से कहती है कि दरअसल तीन साल पहले मेरे पति की मौत हो चुकी है, मेरे दो छोटे छोटे बच्चे भी हैं। कैसे भी मेहनत मजदूरी करके उन्हें पालने की कोशिश तो कर रही थी, लेकिन अब ऐसा समय आ गया है कि मैं चाह करके भी उन्हें भरपेट खाना भी नहीं दे पाती हूँ। इसीलिए मजबूर होकर अपने दोनों बच्चों को घर पे छोड़ आई हूँ और यहाँ पे अपने आप को ख़त्म करने के लिए आई हूँ।
जब परवीन अपनी पूरी कहानी आसिफ को बताती है, आसिफ परवीन को अपनी गाड़ी में बिठा लेता है और उसी रात को अपने घर पे लेकर पहुंच जाता है। पर आसिफ परवीन को लेकर जब अपने घर पे पहुंचता है, उसकी पत्नी जब देखती है तो परवीन को देखकर एकदम भड़क जाती है और फिर परवीन के बारे में पूछती है। आसिफ भी परवीन की पूरी कहानी अपनी पत्नी को बता देता है। आसिफ की पत्नी उसे समझाते हुए कहती है कि परवीन को इसी वक्त उसके घर पे ले जाकर छोड़ दो, क्योंकि उसके दोनों बच्चे काफ़ी परेशान हो रहे होंगे। आसिफ उसी रात को परवीन को लेकर भजनपुरा उसके घर पे ही नहीं जाता है, बल्कि उसे एक हज़ार रुपये देकर उसकी मदद भी करता है। लेकिन आसिफ जब अपने घर पे आता है, उसकी नज़रों के सामने से परवीन की खूबसूरती हटती नहीं है। दरअसल आसिफ कहीं ना कहीं परवीन को पसंद करने लगता है। उसके बाद से अब आसिफ परवीन की मदद करने के बहाने उसके घर पे नहीं जाता है, बल्कि उसके नज़दीक जाने की भी कोशिश करने लगता है। इधर परवीन भी, जो काफ़ी तन्हा अकेले अपनी ज़िंदगी को व्यतीत कर रही थी, अपने आप को नहीं रोक पाती है और ना चाहते हुए भी आसिफ और परवीन के बीच में अवैध संबंध बनना शुरू हो जाता है। जब यह सिलसिला शुरू होता है, कुछ दिन आसिफ भजनपुरा में परवीन से मिलने के लिए तो जाता है, लेकिन वो जगह आसिफ को सेफ नहीं लगता है। इसीलिए करीब एक महीने के बाद आसिफ परवीन को शास्त्री पार्क इलाके में किराए का कमरा दिलवा देता है और फिर दोनों इसी शास्त्री पार्क के कमरे में एक दूसरे से मुलाकात करने लगते हैं। जब आसिफ और परवीन दोनों एक दूसरे के काफ़ी करीब आ जाते हैं, एक दिन आसिफ परवीन से कहता है कि मैंने तुम्हारी इतनी मदद किया है, क्या तुम मेरी एक मदद कर सकती हो? परवीन भी आगे पीछे बिना कुछ सोचे समझे आसिफ से कहती है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ। आसिफ परवीन से कहता है कि एक मेरा दुश्मन है जिसका नाम है महताब खान, जो मादीपुर गांव में रहता है। दरअसल उसकी वजह से मैं काफ़ी बेइज्जत हुआ हूँ और मैं अपनी बेइज्जती भुला भी नहीं पा रहा हूँ, इसीलिए मैं उसे हमेशा के लिए इस दुनिया से हटाना चाहता हूँ। परवीन उससे कहती है कि तुम मुझसे क्या चाहते हो? आसिफ परवीन को समझाते हुए कहता है कि तुम महताब को अपने प्रेम जाल में फंसाओ, जैसे ही वो तुम्हारे काबू में आ जाएगा उसके बाद से मैं उसका काम तमाम कर दूंगा। परवीन इस काम को करने के लिए तैयार हो जाती है। उसके बाद से आसिफ तौहीर खान के नाम पर एक फर्जी आईडी लेकर के एक सिम खरीद कर लाता है और अपने ही मोबाइल में डाल करके उसे परवीन को दे देता है। साथ ही साथ परवीन को महताब का नंबर भी दे देता है। इधर परवीन को जैसे ही महताब का नंबर मिल जाता है, एक दिन परवीन शाम के वक्त महताब के नंबर पर फ़ोन करती है और रॉन्ग नंबर के जरिए उससे बातचीत करती है। लेकिन बातचीत इतने बेहतर तरीके से करती है कि कहीं ना कहीं महताब को भी परवीन की बातें पसंद आ जाती है। उसके बाद से परवीन और महताब अक्सर एक दूसरे से बातचीत करने लगते हैं। जब दोनों कुछ महीनों तक एक दूसरे से बातचीत करते हैं, अब महताब परवीन से मिलने के लिए बेताब हो जाता है। परवीन भी उसे मौका दे देती है और फिर punjabi bagh के मेट्रो स्टेशन पर मिलने के लिए बुलाती है। इधर महताब जब परवीन से मिलने के लिए जाता है, पहली बार जब परवीन को देखता है तो परवीन की खूबसूरती देख पहली नज़र में उस पर फिदा हो जाता है।
सबसे पहले परवीन को लेकर के होटल में जाता है और उसकी बेहतर तरीके से खातिरदारी करता है। उसके बाद से दोनों का मिलने जुलने का ये सिलसिला शुरू हो जाता है। बार बार जब दोनों एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, आखिरकार वो समय भी आ जाता है जब महताब और परवीन के बीच में भी संबंध बन जाता है। जब एक बार ये सिलसिला शुरू होता है, उसके बाद से कभी रुकने का नाम ही नहीं लेता है। इधर परवीन को जब पूरा यकीन हो जाता है कि महताब अब उसके पूरे काबू में आ चुका है, एक दिन परवीन अब आसिफ से मुलाकात करती है और कहती है कि बताओ आगे क्या करना है। आसिफ उसे समझाते हुए कहता है कि तुम तीन अगस्त को उसे शास्त्री पार्क मेट्रो स्टेशन पर बुलाओ मिलने के लिए। जैसे ही वो तुमसे मिलने के लिए आएगा, उसके बाद आगे क्या करना है मैं खुद ही देख लूँगा। इसी प्लान के तहत तीन अगस्त को करीब दस बजे के आसपास परवीन महताब के नंबर पर फ़ोन करती है और उसे मिलने के लिए शास्त्री पार्क मेट्रो स्टेशन पर बुलाती है। इधर महताब जब परवीन से मिलने के लिए अपने घर से निकलता है, उससे पहले ही आसिफ अपने दोनों दोस्त जाहिद और शाहरुख को अपनी कार में लेकर के शास्त्री पार्क मेट्रो स्टेशन पर करीब बारह बजे के आसपास पहुंच जाता है। इधर डेढ़ बजे के आसपास जब महताब शास्त्री पार्क मेट्रो स्टेशन पर पहुंचता है, परवीन के नंबर पर फ़ोन करता है कि कहाँ पे मिलना है। परवीन उसे समझाते हुए कहती है कि सामने जो तुम्हें कार दिख रही है उसके बगल से होकर के आओ, मैं सामने मिल जाऊंगी। उस कार के बगल से होकर के जैसे ही महताब गुजरने की कोशिश करता है, उस कार के पिछले सीट पर बैठे आसिफ के दोनों दोस्त जाहिद और शाहरुख दरवाज़ा खोल लेते हैं और झटके से महताब को गाड़ी के अंदर खींच लेते हैं। सबसे पहले महताब का मोबाइल छीन लेते हैं और उसके ऊपर एक तमंचा तान देते हैं और उसे धमकी देते हुए कहते हैं कि अगर तुमने चीखने चिल्लाने की कोशिश किया तो यहीं पे ढेर कर देंगे। डर के मारे आफ्ताब कुछ बोल भी नहीं पाता है। आसिफ गाड़ी को मेरठ की तरफ रवाना कर देता है। जैसे ही गाड़ी को लेकर के शहर से बाहर निकलता है, गाड़ी को रोक देता है, खुद आकर के पीछे बैठ जाता है और ड्राइविंग सीट पे जाहिद को बिठा देता है। गाड़ी जब चलना शुरू होती है वहाँ से, उसके बाद से आसिफ अपने दोस्त शाहरुख के साथ मिलकर पिछली सीट पे महताब को बुरी तरीके से पिटाई करना शुरू कर देता है। इधर महताब जब उस दर्द को बर्दाश्त नहीं कर पाता है, वो चीखने चिल्लाने की कोशिश करता है, लेकिन इससे पहले कि महताब चीखने चिल्लाने की कोशिश करता, आसिफ अपनी गाड़ी के अंदर रखे रस्सी को उठाता है और उस रस्सी को लेकर महताब के गले में लगाकर तब तक जोर से खींचता है जब तक महताब की सांसें नहीं रुक जाती है। महताब की जैसे ही मौत हो जाती है, उसके बाद से दोनों मिलकर के महताब की डेड बॉडी को गाड़ी में रखे बोरी के लेकर के उसी के अंदर पैक कर देते हैं और उसी रस्सी से बोरी का मुंह बांध देते हैं और फिर महताब की डेड बॉडी को लेकर के इसी खतौली के गंग नहर में ले जा करके फेंक देते हैं। साथ ही साथ महताब के मोबाइल को भी स्विच ऑफ करके उसी गंग नहर में फेंक देते हैं। उसके बाद से आसिफ अपने दोनों दोस्तों के साथ वापस अपने घर पे आ जाता है। घर पे पहुंचने के बाद आसिफ सबसे पहले परवीन के पास जाता है। जो उसने मोबाइल दिया था उस मोबाइल के अंदर से सिम निकालता है और सिम को तोड़ देता है और वो मोबाइल भी हमेशा के लिए बंद कर देता है।
वाकई में आसिफ जब यह पूरी कहानी पुलिस को बताता है, पुलिस आसिफ के तहरीर पे उसे लेकर के बताए हुए जगह पर जाती है और उस गंग नहर के अंदर कई सारे गोताखोरों को उतारती है। गोताखोर काफ़ी देर तक कोशिश तो करते हैं, लेकिन बावजूद इसके महताब की डेड बॉडी बरामद नहीं होती है। उसके बाद से पुलिस आसिफ के ही तहरीर पे उसकी प्रेमिका परवीन और उसके दोनों दोस्त जाहिद और शाहरुख, इन तीनों को भी अपने कस्टडी में लेकर आती है। फिलहाल पुलिस ने इन चारों आरोपियों को अपने कस्टडी में लेकर इन सब पे गंभीर धारा में मुकदमा दर्ज करके जेल भेज दिया है। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।